जानी मानी जोतिशाचारी है डॉक्टर शिल्पी धर के पास जो पहले भी काफी भविश्वाने कर चुकी हैं और उनसे जानेंगे के आखिर अब आगे क्या दोजार चौविस की गणना क्या कहती है बहुत बहुत स्वागत है आपका नमस्कार नमस्कार आप पूरा मैंने देखा कि अपने जोतिशाचारे को जो होता है ना कि पूरा महौल बना के आपने काफी भविश्यों आने किया है शिल्पी जी और अब फाइनली देखिए एंडिये के पास नंबर्स भी हैं लेकिन सवाल आ रहा है नितिश और चंदरबा जाएंगे और बीजेपी की सत्ता में आने के पूरे पूरे चांसे हैं और नरंदर मोदी जी ही प्रदान मंत्री बनेंगे परंतु बिग क्वेश्चिन मार्क इस तिल वेन जैसे कि मैंने पिछली बार भी न्यूज एटीन पर कहा था तीन साल केवल और केवल तीन साल है नर कि नरंदर मोदी जी हट जाएंगे हो सकता है बीजेपी रहे बर नरंदर मोदी जी प्रदान मंत्री नहीं रहेंगे उनके पास केवल तीन साल है और जोतिष बड़े उसके साथ कहते हैं तो फिर बनेगा कौन? हमारे पास जो जो उप्शन्स हैं अमिझ जी की उप्शन्स हैं अबिच्छा जी हैं अपने पास योगी जी है और नितिन जी है इन में से आप देखना है कि कौन बनेगा किस के प्रबल चांसे हैं वो हम छेक कर सकते हैं तो आप जरब चेक करके बताएं जरूर के किस-किस के चांसीज हैं, तो लीजी एक और भविशवानी हो गई है, के बनेगे प्रधानमंतरी बनने जा रहे हैं, लेकिन तीन साल बाद बदलाव होगा, कौन होगे, नितिनगर्ड करी होगे, अमित्शा, योगी होगे, या और को जी जो है, वो एरीजमेश राशी से हैं, नाम के अनुसार, उनका भी स्वामी है मंगल, तो दोनों जो हैं बड़े एनरजेटिक लीडर्स साबित होगे, करी टकर, तीन साल बाद होगी, अमित्शा जी और नितिन जी की, ये दोनों करी टकर में आएंगे, और दोनों मैंसे, कोई भी प्रदान मंत्री बन सकता है, ये आप ये टैरो कार्ड के हिसाब से देख रहे हैं, टैरो, अंक शास्त्र और जोतेश सास्त्र जो की नाम राशी के अलो सारे, जी, क्या इनके लावा भी कोई और, क्योंकि देखे समर्थन तो आप नितिश कुमार भी दे रहे हैं, चंदरबाबु नाइडू भी दे रहे हैं, तो अगर आप कहती हैं कि ये ही बीजेपी के अंदर से होंगे, तो क्योंकि बीजेपी सिंगर लार्जेस पार्टी है, तो क्या बाहर का भी को हो सकता है, चंदरबाबु नाइडू या नितिश कुमार? चंदरबाबु नाइडू जी का जो ये साल है, बहुत ही शुब है, करकराशी बहुत ही शुब साल है ये साल उनके लिए, ठीक है, आने वाले तीन सालों की चेक करना पड़ेगा, तो ये साल बहुत है, और बहुत ही स्थर प्रवती के इंसान है वो, मैं इतना जरूर कहना चाहूंगी कि तीन साल बाद चंदर बाबु नाइडू जी है, इनकी जिंदगी में कुछ बहुत ही अच्छा होगा, कोई अच्छी पुजिशन इनने मिल सकती, मैं यह नहीं कहती प्रदान मंत्री बनेंगे, बड़ कोई अच्छी पुजिशन इनने इलोट होगी पार्टी द साल का है, इसके बाद दिक्कते आनी शुरू हो जाएगी, क्या दिक्कते यह कि पार्टी के अंदर कुछ होगा या वो खुद छोड़ देंगे, विदिन पार्टी कुछ नो कुछ हो जाएगा, और सिच्वेशन बहुत डामा डोल हो जाएगी, लेकिन अमिश्या के आपने क अच्छा है, नितिन गड़करी का अच्छा है, योगी अधितनाथ जी कर रहे गया था, देखना, वो चेक कर लेते हैं, ये साल भी अच्छा है इनके लिए, और जो आने वाले तीन साल है, वो और भी अच्छा है, मतलब इस साल के कंपेर, जो तीन साल बाद की सिच्वेशन होगी, वो योगी जी के लिए अच्छी होगी, योगी में इस बार जो भारती जिंदापाटे की सीट्स काफी कम आई है, या उनका असर पड़ेगा उन पे, नहीं असर नहीं पड़ेगा, ये हमें इस टाइम जो दिख रहा है, वो आने वाले कल का संकेत नहीं है, योगी के यूपी पे जरूर जो इस टाइम आया है कॉंग्रिस का जादा आया है लेकिन योगी हारेंगे नहीं, आगे आने वाले कल में उनका और उद्धार होगा, तो वो भी आगे जाएंगे, मतलब ये जो हुआ है, इसका योगी जी से पार्टी की जरूर हार, बतलब हो कहेंगे हार हुए एक तरीके से, लेकिन जो योगी जी है, उनका आगे उन्नती है, अचा शिल्पी जी, ये जो आकड़े आये हैं, ये बहुत से जोतिशियों ने कहा, तिन सो, एक्जिट पॉल भी आये, बीजेपी को, एंडिये को चार सो बता रहे थे, खुद नारा था, वो कहीं नही ये क्या आपको लगा ये होना था, या ये सवाविक था, कि क्या था, ग्रहे एशिती या सिर्फ नारा दिया गया था, क्योंकि आपसे भी काफी लोगों ने सवाल किये होंगे, तो ये क्या था बेसी? इसा कोई रिजल्ट आता है, जब एक पार्टी का बहुत जादा एकसिस में रिजल्ट नहीं आता है, तो इसका मतलब ये होता है, कहीं नहीं, प्रजा जो है, Minskt तरीके से चुनाव कर रही है, अंग से नूट्रल चुनाव हो रहा है, डिक्टेटर्शिप कहीं नहीं है, जहां सवाल रहा astrologers का देखिए बविश्यवानी जो है speculative काम में बविश्यवानी का इतना रोल नहीं होता है ना यह speculative है politics is speculative है ना film industry is speculative जहां आंकडे उपर नीचे पल-पल होते हैं क्योंकि यह राहू से governed है राहू अपने आप में astrologers के भी उपर माना जाता है क्योंकि वो ब्र कर गया तो astrologers देवताओं के आगे तो क्या ही है ना तो यह राहू से governed है सारी चीज़ politics हो या फिर फिल्म इंडस्ट्री हो यह राहू governed है तो नाम राशी से भी आप यह तो टेरो कार्ड के आपने कार्ड देखे नाम राशी से अगर बात करे तो नरेंदर मोदी का आप बार पर जिक्र करें तीन साल बाद वो बदलाव होगा यह उनकी टैरो कार्ड रीडिंग से देखा या नाम राशी से देखा ग्रह क्या है यह बैसिकली एक हो गया टैरो कार्ड एक हो गया ग्रह राशी होगी astrology होगी अंक शास्त्र कई बाते कई भविश्यवानिया नहीं कह सकते हम बड़ कई चीजें ऐसी होती है जो शक्तियों के द्वारा भी कही जाती है और जो इन चीजों के भी उपर होती है तो जो राज्यों के मैं बार बार जिक्र कर रही हूं नरिंदर मोदी जी का राज्यों केवल और केवल तीन साल कर रहा है वे तीन साल ही विल इंजॉई र जयोग तु दु फुलिस्ट लेकिन राहू जो है वो किसी भी वक्त पल्टी खा सकता है और राहू का साल है दो हजार सब्सक्राइव बगवत मान जी के जीतने के जो चांसेज है वो बहुत कम है 2027 में कम है नीची तोर पे बगवत मान जी बहुत अच्छे इंसान है कॉमेडियन है जैसे युकरेन के प्रेजडेंट है और honestly काम करते हैं दिल से बहुत अच्छे हैं कॉमेडियन का भी किसी का बुरा नहीं चाह सकते लेकिन पॉलिटिक्स है राजनीती है यहां किसी भी टाइम कुछ भी हो सकता है और 2027 जो है राहू का वर्ष है पल्टी खाएगा जो अब है वो तब नहीं होगा मतलब situation बदलेगा बदलाव होगा अच्छा यह हो गया पंजाब की बात देश का क्या रहेगा इस कारेकाल में तीन अभी जो एंडे के सरकार बनी है भारत का क्या रहेगा जिस तरह हम कहीं पर कहते हैं के बार्ड, कुछ बारिश, तबाही और शेर मार्केट है ना एक overall इंडिया के लिए क्या रहेगा देखे overall इंडिया के लिए जो major changes मुझे नजर आ रहे हैं वो मुझे नजर आ रहे हैं नो के अंख पे यानि की अगले साल 2025, नो का अंख, नो देवियों का नो धुरगा का बहुत प्रभावशाली और प्रभल अंग है artificial intelligence में है न अपना astronauts जो उपर जाते हैं अंतरिक्ष में इस पे जो research होगी और नए-ने scientists उबर के आएंगे जो आने वाले सालों साल में नाम कमाएंगे उसकी खोज और उसकी research 2025 में शुरू हो जाएगी और 2025 में भारत का एक नाम जो है रोशन होगा विश्व में किसी ना किसी field को लेके technical field को लेके संकट का बादल तो नहीं संकट का बादल 2027 में आ सकता है जब राहू प्रबल होगा अगला साल बहुत शुब है बारत के लिए बहुत जादा शुब है एकला सवाल अशिल पीजी अब सवाल ये है कि राजनीती 2024 में पता लग गया कि कौन कहां पे खड़ा है राहूल गांधी कब प्रधान मंत्री बनेगी ये सवाल सब के जहन में है जी राहूल गांधी जी का जो समय है आने वाले कल में अच्छा होगा परंतु चाहे प्रधान मंत्री आनेवले वक्त में कोई भी बने जो कुरबानिया आजादी के वक्त भगत सिंग जी ने या उन लोगों ने जन्हों ने जान की कुरबानिया दी उनकी जगह इस वक्त कोई नहीं ले सकता एक बार बाइक स्टार्ट कर दे बाईक को चलाना तो कोई भी चला सकता है, भालू को भी बाईक पर बिठाएंगे, वो भी चला लेगा, लेकिन स्टार्ट जो की, वो उन लोगों ने की, जिन्होंने शहीदिया दी आजादी के टाइम, है ना, तो इस टाइम पे, जो तीन साल आने वाले हैं, इसमें तो जिन्का गांदी के ग्रह अपने भाई के लिए बहुत शुब है, लेकिन शुब वैसे नहीं है, रोजमरा की जिन्दगी में, शुब मतलब अगर दोनों एक टाइम पे, एंपी पहले बनेंगे, तो जाके ग्रह चाल काम करेगी, और आने वाला वक्त राहूल गांदी का तो राजनीतिक उतल पुतल देश में अभी नहीं होने वाली हिसाब से आप कह रहे हैं तीन साल तक, उतल पुतल इसी साल होगी, जो यह हो रही है, जो हम देख रहे हैं हलचल देश में एक दो दन से, और फिलाल जो तीन साल है, वो नरिनर मोदी जी राजयोग इंजॉई कर उतल उतल होगी यह होगी जात